शिवं शिवम्। जटाटवीगलज्जलप्रवाहपावितस्थले गलेऽवलम्ब्य लम्बिताम्बुजङ्गतुङ्गमालिकां डमड्डमड्डमड्डमद्निनादवड्डमर्वयं चकार चण्डताण्डवं तनोतु नः शिव शिवं शिवम्।
नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल Shrimad Home Remedies में स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि मकर संक्रांति पर कर्क, सिंह और कन्या राशि के जातकों को क्या करना चाहिए साल 2020 में कि धन, समृद्धि, सुख, लक्ष्मी सब उनके ज़िंदगी में विराजमान रहे। 15 जनवरी को मकर संक्रांति है साल 2020 में। इस दिन सूर्यदेव की पूजा, गंगा स्नान और दान करने से पुण्य की प्राप्ति होती है। इस दिन दान करना काफ़ी महत्वपूर्ण और शुभ माना जाता है। तो यदि आप राशि अनुसार, राशि के अनुसार जब दान करते हैं तो कष्टों का नाश होता है और सुख तथा समृद्धि आती है। तो सबसे पहले हम कर्क राशि के बारे में बता दें। देखिए, कर्क राशि वाले लोग सूर्य नारायण को जल में कच्चा दूध, चावल, रोली मिलाकर अर्घ दें। यदि वे ऐसा करते हैं तो उनके स्वास्थ्य में सुधार होगा। और अपने स्नान के जल में केसर मिलाकर स्नान कीजिए, इससे आपकी नकारात्मक ऊर्जा दूर होगी। कर्क राशि के जातक यदि दूध, चावल और तिल मिलाकर सूर्य को अर्घ देते हैं और चावल मिश्री का दान देते हैं तो कलह, संघर्ष और व्यवधानों पर विराम लगेगा। कर्क राशि के जातक सफेद ऊन का दान कर सकते हैं। देखिए, कर्क राशि का जो स्वामी वो चंद्रमा है, तो चावल और चीनी का दान जरूर कीजिए। गाय को आटा खिलाएं। एक चांदी का चंद्रमा आप दान कीजिए। तांबे का पात्र मंदिर में दान करें। एक तांबे का लोटा और गिलास चम्मच सहित मंदिर में दान दीजिए। अब सिंह राशि, सिंह राशि के जातक आपके जो स्वामी वो सूर्य हैं, तो आप गेहूं और गुड़ का दान कीजिए। एक ताम्र पात्र मंदिर में दान कीजिए। रक्त दान करें। धार्मिक पुस्तक बांटें। शिक्षा में उन्नति के लिए गरीब बच्चों में पुस्तक और कलम वितरण करें। सिंह राशि के जो जातक हैं वो एक चीज और दान कर सकते हैं और वो चीज है उनके अलावा गुड़ और गेहूं। तो गुड़ और गेहूं आप दान कर सकते हैं। जल में कुमकुम तथा रक्त पुष्प और तिल डालकर सूर्य को अर्घ जब आप देते हैं तो आपको बड़ी उपलब्धि की प्राप्ति होती है। आप तिल, गुड़, गेहूं के अलावा आप सोना भी दान कर सकते हैं। अब सोना का अर्थात ऐसा नहीं कि आप मतलब ह्यूज क्वांटिटी आप सोना दान करें, आप इतना सा भी दान करते हैं तो दान में ही आता है।
सिंह राशि के जातक सूर्य नारायण को जल में रोली, लाल चंदन और गुड़ मिलाकर जब अर्घ देते हैं तो उनकी नौकरी की परेशानियां खत्म हो जाती है। अपने स्नान के जल में दो बूंद कच्चा दूध मिलाकर स्नान कीजिए तो धन की जो कमी है वो आपकी दूर हो जाएगी। अब कन्या राशि। कन्या राशि वाले लोग सूर्य नारायण को जल में दुर्वा, कुमकुम और गुड़ डालकर अर्घ दें। ऐसा करने से घर में पॉजिटिव एनर्जी आएगी और स्नान के जल में आप एक बूंद देसी घी डालकर स्नान करें, इससे स्वास्थ्य की जो समस्या है वो दूर होगी। जल में जब आप तिल, दुर्वा और पुष्प डालकर सूर्य को अर्घ देते हैं तो आपको शुभ समाचार मिलता है। आप मूंग की दाल की खिचड़ी दान करें, गाय को चारा दें, निश्चित तौर पे आपको शुभ समाचार मिलेगा। कन्या राशि वाले खड़े मूंग का भी दान कर सकते हैं, ये भी उनको फलित हो, होगा। कन्या राशि के जातक स्वामी बुद्ध हैं, इसलिए मूंग का दान करने के लिए बोल रहा हूं। कर्पूर का दान किसी देवी माता के मंदिर में करें, गरीबों में अन्न और विशेषकर वस्त्र का दान करें। धार्मिक पुस्तक का दान करना भी आपके लिए लाभकारी है।
आपका हमारे चैनल Shrimad Home Remedies पे स्वागत है। सब्सक्राइब करने के बाद आप ये बेल आइकन दबाएंगे तो हमारे जितने भी अपलोड्स हैं, जितने भी पॉपुलर अपलोड्स हैं, वो आपके पास ऑटोमेटिक मिलते चले जाएंगे। और साथ में आपको मिलेंगे हमारे सारे पॉपुलर चैनल्स जिसे देखकर आप इंटरटेन होंगे। So please subscribe my channel and please tap the bell.